Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं राज और आप देख रहे हैं fashion maker YouTube channel. So guys, आज का जो वीडियो है ये बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि आज की इस वीडियो पे मैंने आप लोगों को एक डिफरेंस तरीके का sleeves cutting बताया है, जिसको हम बोलते हैं raglan sleeves. और आज तक यूट्यूब पे ये स्लीव्स के बारे में किसी ने भी सही से एक्सप्लेन नहीं कर पाया है। और अगर आपको ये raglan sleeves की कटिंग नहीं आता है, आपको नहीं पता है कि ये स्लीव्स क्या होता है, कैसे कटिंग होता है, तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। इस वीडियो को देखने के बाद आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएगा और आप एक सही से raglan sleeves के कटिंग कर पाओगे। क्योंकि इस वीडियो पे मैंने ऐसे बहुत सारे चीज़ें बताया है जो कि लोग गलती करते हैं, और इस स्लीव्स को कटिंग करने का क्या सही तरीका है वो भी मैंने बताया है। इस तरीके से अगर आप सही से कटिंग करेंगे तो आपका जो फिटिंग्स है वो भी कम्प्लीटली आएगा और आपका जो लुक है, जो कटिंग है, वो भी एकदम प्रोफेशनल तरीके से आएगा। सो इस वीडियो को कम्प्लीटली देखिएगा। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो मैं इस चैनल पे फैशन डिज़ाइन से रिलेटेड बहुत सारे ट्यूटोरियल वीडियो बनाते रहता हूँ और जो देखने वाले लोग होते हैं वो ऑलमोस्ट लेडीज़ होते हैं। तो आज की इस वीडियो पे मैं आप लोगों को एक प्रोडक्ट दिखाना चाहता हूँ जो कि लेडीज़ के लिए है। तो ये जो प्रोडक्ट है ये एक मेकअप बॉक्स के किट्स है जो हर लेडीज़ की ज़रूरत होता है। तो इसमें बहुत सारे आपको किट्स देखने को मिल जाएगा। ये आप देख सकते हो यहाँ पे इतने सारे चीज़ें हैं। ये जो पैकेज है ये आप देख सकते हो, इसके अंदर ये सारे चीज़ें आपको मिल जाएगा। ये एक कॉम्बो पैकेज है और इसको मैंने अमेज़न से मंगाया है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये सारे पैकेज एक बॉक्स में आता है। सो अगर आप इंटरेस्टेड है इस चीज़ को बाई करने के लिए तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन ज़रूर चेक करना। आपको डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिलेगा, आप वहाँ से जाके अगर बाई करेंगे तो आपको डिस्काउंट के साथ देखने को मिलेगा। सो गाइज चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं मिलता हूँ आपको वीडियो के एंड में।
सो गाइज, इस पैटर्न को कटिंग करने के लिए सबसे पहले हमको एक बेसिक्स बॉडी कटिंग करना है। और ये जो बेसिक्स बॉडी होगा ये हो सकता है आपका लॉन्ग कुर्तीज़ हो या फिर शॉर्ट टॉप हो या फिर आप ब्लाउज़ में भी कटिंग कर सकते हो। तो यहाँ पे आपको जिस भी तरीके से बॉडी कटिंग करना आता है उस तरीके से आप इसको पहले बॉडी कटिंग कर लेंगे। यहाँ पे आप प्रिंसेस कट में भी कटिंग कर सकते हो या तो डार्ट वाला सिंपल भी आप कटिंग कर सकते हो। मतलब कहने का मतलब है जिस तरीके से आपको बॉडी में, जो बॉडी पे आपको ये पैटर्न करना है उस तरीके का बॉडी आपको पहले कटिंग कर लेना है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैं एक सिंपल सा बॉडी कटिंग कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हमने एक मार्किंग कर लिया है, ये हमारा शोल्डर बनेगा। उसके बाद हम यहाँ पे लेंथ लेंगे, ये आप अपने हिसाब से लेंथ को भी रख सकते हो। तो ये देखिए ये हमारा शोल्डर वाला पार्ट है और यहाँ पे मैं इसका जो शोल्डर है वो मैं सेवन इंच पे मार्क कर लेता हूँ। यहाँ पे आप जब मार्क करेंगे तो आप अपने हिसाब से आपके मेजरमेंट से करेंगे। और यहाँ पे मैंने नेक के लिए तीन इंच पे कर दिया है और यहाँ पे हमने शोल्डर डाउन के लिए एक इंच हमने यहाँ पे डाउन किया है। उसके बाद हमको इस तरीके से इसको सीधा लाइन मार्क कर लेना है। उसके बाद अभी हम इसका आर्मोल मार्क करेंगे। तो आर्मोल के लिए हमने ये शोल्डर वाला मेज़र पे यहाँ पे एक मार्क कर दिया है। उसके बाद इसको हमने एक सीधा लाइन दे दिया है। उसके बाद हम यहाँ पे सेवन इंच पे एक मार्क करेंगे और उसके बाद हम यहाँ पे और एक लाइन ड्रॉ करेंगे जहाँ पे हमारा चेस्ट का लाइन बनता है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे मैं जो चेस्ट का मेज़र यहाँ पे कर रहा हूँ वो मैं 9.5 इंच पे कर रहा हूँ। अगेन यहाँ पे आप अपने हिसाब से चेस्ट का मार्किंग करेंगे। और यहाँ पे हमने वेस्ट का भी मार्किंग कर दिया है। और अभी हम ये लाइन को इस तरीके से सीधा कर देंगे। और यहाँ पे अभी हम इसका आर्मोल का जो गोलाई है उसको दे देंगे इस तरीके से। तो ये देख सकते हो आप, ये अभी हम इसका आर्मोल का जो गोलाई है उसको नापेंगे। यहाँ पे हमारा आर्मोल का गोलाई कितना आ रहा है, तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये 16.5 इंच यहाँ पे हमारा आर्मोल राउंड आ रहा है। आप जब अपने बॉडी के हिसाब से कटिंग करेंगे तो आपका जो भी मेजरमेंट होगा आर्मोल का उसको आपको नोट कर लेना है, क्योंकि ये आगे चल के हमारा काम में आने वाला है। ये जो आर्मोल का राउंड है उसको हमको नाप लेना है। और यहाँ पे अभी हम इसका नेक ड्रॉ करेंगे। यहाँ पे नेक आप अपने हिसाब से कोई सा भी ड्रॉ कर सकते हो, लेकिन मैं आपको यहाँ पे सजेस्ट करूँगा जो raglan sleeves का नेक होता है उसको ज़्यादातर हम राउंड नेक पे ही बनाते हैं। तो यहाँ पे मैं राउंड नेक यहाँ पे ड्रॉ करूँगा, लेकिन आप, आपको अगर दूसरा कुछ नेक ड्रॉ करना है तो भी आप कर सकते हो। यहाँ पे आगे आप देखेंगे तो मैं आपको सारे प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैं साढ़े चार इंच पे एक राउंड नेक ड्रॉ करेंगे जो हमारा फ्रंट के लिए होगा। तो ये आप देख सकते हो, ये जो हमने नेक ड्रॉ किया है ये हमने फ्रंट नेक के लिए किया है। और यहाँ पे मैं ये ऊपर से एक ड्रॉ करेंगे नेक, ये हमारा हो जाएगा बैक के लिए। तो ये आप देख सकते हो, ये हमने बैक के लिए किया है और ये हमने बड़ा वाला जो नेक है इसको हमने फ्रंट के लिए किया है। तो यहाँ तक आपको समझ में आ रहा है। अगर आपको यहाँ तक समझ में आ रहा है तो आप मुझे कमेंट करके बताओ कि आपको समझ में आ रहा है, तो मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाते जाऊँगा। तो ये देखिए, यहाँ पे मैंने सिंपल से एक बॉडी को कटिंग किया है, जैसे मैंने आपको बताया कि आप कोई सा भी बॉडी इसको कटिंग कर सकते हो। और इसके बाद यहाँ पे मैं जो स्टेप करूँगा वो हमारा raglan sleeves के लिए होगा। तो यहाँ पे मैंने सिंपल सा एक बॉडी कटिंग किया है, उसके बाद हमने यहाँ पे नेक ड्रॉ किया है। ये जो नेक है ये हमने राउंड नेक किया है, लेकिन आप अपने हिसाब से दूसरा नेक भी कटिंग कर सकते हो। मैं आपको अभी बताऊँगा, बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करूँगा कि किस तरीके से आप नेक जो है चेंज कर सकते हो, वो भी मैं आपको बताऊँगा। तो उसके हिसाब से आप कर सकते हो, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि raglan sleeves के लिए आप राउंड नेक करेंगे तो आपके लिए अच्छा होगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये हमारा आर्मोल वाला पार्ट है और यहाँ से हमारा स्लीव्स लगता है। ये जो आप पॉइंट देख रहे हो यहाँ से हमारा स्लीव्स लगता है नॉर्मली, जो हमारा नॉर्मल स्लीव्स के लिए होता है। लेकिन raglan sleeves के लिए ये आर्मोल हमारा काम में नहीं आएगा। उस आर्मोल को हमको ऊपर के साइड पे लेना है और वो हमको कितना लेना है वो अभी हम देखेंगे, जो कि बहुत लोगों को नहीं पता है। तो यहाँ पे ये जो नेक है ये हमारा नेक से इसका आर्मोल स्टार्ट होगा और ये आर्मोल आप शोल्डर से भी स्टार्टिंग कर सकते हो। वो आपके अगेन डिज़ाइन के ऊपर डिपेंड करता है कि आपका जो कट है वो किस तरीके से आप देना चाहते हो। तो यहाँ पे हम नेक से इसको कटिंग करेंगे और मैं आपको बताऊंगा कि आप अपने हिसाब से किस तरीके से कटिंग कर सकते हो। तो ये देखिए, ये हमारा आर्मोल है और यहाँ से हमारा स्लीव्स अटैच होता है। लेकिन अभी हमारा ये आर्मोल काम में नहीं आएगा, लेकिन हमको समझने के लिए हमको समझना पड़ेगा कि ये जो आर्मोल है वो हमको किस तरीके से यहाँ से निकालना है। तो जैसे कि आपने देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे आर्मोल का जो राउंड है वो हमने लिख के रखा है कि साढ़े सोलह इंच हमारा आर्मोल है और ये जो हमारा बॉडी पे आर्मोल बनेगा वो हमारा आर्मोल अगेन ज़्यादा बनेगा। तो ये आर्मोल अभी हमारा यहाँ पे कोई भी काम में नहीं आएगा, लेकिन हमको इसको नोट करना पड़ेगा क्योंकि आगे जब हम स्लीव्स को कटिंग करेंगे तब हमको ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे आप स्टेप बाय स्टेप समझ के देखना, ये कटिंग जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो ये देखिए यहाँ से हमारा आर्मोल नहीं हो रहा है, जैसे मैंने आपको बताया कि यहाँ से हमारा आर्मोल नहीं हो रहा है, ये हमारा नॉर्मल स्लीव्स के लिए है। और अभी हम यहाँ से इसका आर्मोल स्टार्ट करेंगे जो हमारा नेक पे होगा। तो ये यहाँ पे ये देखिए ये जो पार्ट है यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे, लेकिन यहाँ पे कितना लेना है और कैसे लेना है वो भी मैं आपको बता रहा हूँ। यहाँ पे हम दो इंच नीचे के साइड आ सकते हैं स्टैंडर्ड साइज़ के लिए। ये देखिए ये हमने दो इंच पे लिया है। यहाँ पे आप अपने डिज़ाइन के हिसाब से आपका जो साइज़ है उसके हिसाब से इसको कम ज़्यादा कर सकते हो। ये देखिए यहाँ से हमने फ्रंट वाले पे मार्क किया है, उसी शेप में हमको बैक पे भी आ जाना है। तो ये वाला जो लाइन है ये हमारा फ्रंट नेक के लिए है और ये वाला ये देखिए ये जो हमारा लाइन है ये हमारा फ्रंट नेक के लिए है और यहाँ से हमको आर्मोल कटिंग करना है। और ये आर्मोल को अगेन मैं आपको बोल रहा हूँ कि ये नेक की ज़्यादा नीचे नहीं आना है, आप, आप शोल्डर के साइड से भी स्टार्टिंग कर सकते हो और नेक के पार्ट से भी आप स्टार्टिंग कर सकते हो। तो स्टैंडर्ड जो है यहाँ पे हमने दो इंच नीचे आना है और यहाँ से हमको ये आर्मोल को कटिंग करना है। और नॉर्मली लोग क्या करते हैं, जैसे मैंने एक ट्यूटोरियल पे देखा था कि ये जो हमने नीचे से नीचे तो लिया, लेकिन ये जो आर्मोल का पॉइंट है वो यहाँ पे आके एंड करते, जो कि बहुत ज़्यादा गलत तरीका है। अगर आप इस तरीके से करेंगे तो आपका पीस कभी भी सही नहीं बनेगा, आपका जो आर्मोल के नीचे बहुत ज़्यादा कपड़ा हो जाएगा, वो पहनने के बाद आपको बहुत फूला फूला सा लगेगा। तो यहाँ से हमको नीचे आना है, यहाँ से हमको कितना नीचे आना है, यहाँ पे हमको एक से डेढ़ इंच नीचे आना है बॉडी के साइड पे। तो यहाँ पे आप देख रहे हो ये जो हमने आर्मोल मार्क किया है, अभी जो हमारा आर्मोल मार्किंग है, ये वाला जो लाइन है, इसका जो पॉइंट बन रहा है यहाँ पे, यहाँ पे ये जो पॉइंट बन रहा है, यहाँ से हमको नीचे के साइड पे आना है। यहाँ पे हमने एक इंच जितना नीचे आना है, यहाँ पे हमने सवा इंच जितना नीचे लेके आया है, लेकिन आपके साइज़ के हिसाब से आप इसको थोड़ा और नीचे भी लेके आ सकते हो। उसके बाद आपको इस तरीके से शेप देना है और यहाँ पे लाके इसको मिलाना है। तो इसको मैं पहले अच्छे से शेप दे देता हूँ यहाँ पे। ये देखिए ये हमने शेप दे दिया है और इसी शेप को हमको ऊपर के साइड पे लेके आ जाना है, जो हमारा बैक के नेक के लिए होगा, क्योंकि ये हमारा बैक का नेक है। और इस तरीके से हमको ये राउंड शेप में दे देना है। और ये जो पार्ट अभी हमारा बन रहा है, ये देखिए ये जो पार्ट हमारा बन रहा है अभी, इसको हमको कटिंग करके रखना है। जब हम इसको sleeves cutting करेंगे तब इसको हमको ज़रूरत पड़ेगी। तो ये देखिए यहाँ तक आपको समझ में आ रहा है कि ये हमने जो किया है, ये पहले हमारा यहाँ पे आर्मोल था, अभी हमने कन्वर्ट करके यहाँ पे ये आर्मोल लेके आया है। तो अभी हम इसको कटिंग कर लेते हैं इस तरीके से।
तो ये देखिए, ये हमारा बॉडी का जो है कटिंग हो चुका है और अभी हमको ये जो नेक है बैक का, ये बैक का नेक हम कटिंग कर लेते हैं। तो ये हमारा बैक का नेक कटिंग हो गया। ये देखिए, ये हमारा बैक का नेक हो गया और अभी हम इसका जो आर्मोल है इसको कटिंग कर लेते हैं। तो ये देखिए, ये हमारा आर्मोल भी कटिंग हो चुका है। और अभी मैं आपको एक्सप्लेन करने के लिए, जैसे कि मैंने इसको डबल फोल्ड में कटिंग किया है, ये हमारा सेंटर वाला पार्ट है, इसको हम बीच से कटिंग कर लेते हैं और इसको हम दो पार्ट में कन्वर्ट कर देते हैं। जैसे कि एक हमारा फ्रंट वाला पार्ट हो जाएगा, एक हमारा बैक वाला पार्ट हो जाएगा। तो अभी आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा, क्योंकि इसी में मैं आपको बैक और फ्रंट दोनों का कटिंग बताऊंगा। आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। तो ये देखिए, इसको मैं कर लेता हूँ फ्रंट वाला पार्ट। ये हमने फ्रंट वाला पार्ट कर लिया और अभी मैं इसको बीच से कटिंग कर देता हूँ। तो ये हमारा डबल होके एक साइड का हो जाएगा और ये हमने जो कटिंग किया है ये हमारा बैक हो जाएगा। तो इस तरीके से ये हमारा दोनों पार्ट आ गया है। तो अभी हमने ये जो फ्रंट वाले नेक के लिए हमने इसको ड्रॉ किया था, इसको भी मैं कटिंग कर लेता हूँ। तो ये हमारा अभी प्रॉपर फ्रंट पार्ट बन गया है और ये हमारा बैक पार्ट बन गया है। और ये जो हमने कटिंग किया है इस पर भी बैक और फ्रंट दोनों होगा, क्योंकि इसका नेक जो है वो हमने कम ज़्यादा किया है। तो ये हमारा बैक का साइड है, ये जो हमारा शोल्डर पार्ट है ये हमारा बैक का है, तो इस पर मैं बैक लिख लेता हूँ। तो ये हमारा बैक का है। और अगेन ये हमारा फ्रंट वाला जो पार्ट होगा इसका हमने नेक कटिंग किया है। तो ये जो हमारा शोल्डर वाला पार्ट होगा इस पे भी हमको ये नेक आप देख सकते हो, यहाँ से ये नेक का लाइन कंटिन्यू जा रहा है, तो इसको हमको कटिंग करना है। तो ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट होगा, तो इसको हमको कटिंग कर लेना है इसकी यहाँ से। तो ये हमारा फ्रंट का जो नेक है ये हमारा कंटिन्यू यहाँ तक जा रहा है। तो जैसे मैंने आपको बता रहा था कि ये देखिए, ये हमारा फ्रंट पार्ट हो गया। और अभी हमको, अभी आपको जैसे कि मान लो कि नेक चेंज करना है, तो ये पार्ट और ये दोनों पार्ट मिला के आपको नेक ड्रॉ करना है। ये हमारा शोल्डर है, यहाँ पे अगर हम नेक ड्रॉ करते हैं कोई सा भी, तो ये दोनों पार्ट मिला के आपका नेक होगा। तो आप कोई भी नेक जो है कटिंग कर सकते हो इस पर। तो ये देखिए, ये हमारा बैक नेक है, ये हमारा बैक नेक है और बैक का नेक इस तरीके से ज्वाइंट होगा, ये दोनों पार्ट में ये ज्वाइंट हो रहा है, उसके बाद ये हमारा बैक हो रहा है। और बैक में भी अगर आप डीप करना चाहते हो तो भी आप यहाँ पे ये दोनों पार्ट को मिला के आप अपने हिसाब से नेक जो है ले सकते हो। और सेम प्रोसेस वही है कि ये अगर फ्रंट का भी नेक आपको कुछ भी दूसरा शेप देना है तो भी आप यहाँ पे ये दोनों को मिला के आप इस तरीके से ये दोनों का जो है नेक का शेप ले सकते हो। तो यहाँ पे मैं अभी देख सकते हो ये हमने फ्रंट एक ले लिया है और ये हमारा बैक हो गया और इसको हमको रखना है और इसी से हमारा जो है sleeves cutting होगा। तो अभी हम इसका sleeves cutting करेंगे, तो आगे और आप देखेंगे कि किस तरीके से हमको sleeves cutting करना है। तो ये देखिए, ये हमने एक सीधा पेपर ले लिया है डबल फोल्ड में और सबसे पहले हमने यहाँ पे एक मार्क कर दिया है और अभी हम इसका स्लीव्स का लेंथ नापेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पे मैं 11 इंच का स्लीव्स का लेंथ जो है वो मैं रख रहा हूँ। और यहाँ पे ये आप देख सकते हो, ये जो स्लीव्स का लेंथ है वो हमने यहाँ पे 11 इंच का लिया है। और आप इसको ध्यान से देखिएगा कि लेंथ हम कहाँ से ले रहे हैं और कहाँ से हम इसका आर्मोल को ड्रॉ कर रहे हैं। तो ये देखिए, यहाँ पे हमने 11 इंच पे मार्क किया था, उसके बाद हमने 4 इंच पे मार्क किया, जैसे आप नॉर्मल sleeves cutting करते हो। और अगर आपको sleeves cutting करना भी नहीं आता है तो आप मेरा चैनल पे जाके देख सकते हो, वहाँ पे मैंने sleeves cutting किया है।
तो ये देखिए, ये जो हमने आर्मोल का राउंड नापा था साढ़े सोलह इंच, वो हमने बॉडी से नापा था। अगेन आपका जो साइज़ होगा वो कम ज़्यादा हो सकता है। तो यहाँ पे हमको साढ़े सोलह इंच का आर्मोल यहाँ पे ड्रॉ कर लेना है। जो हम नॉर्मल sleeves cutting करते हैं उस तरीके से अभी हमको ये sleeves cutting करना है और उसी तरीके से मैं इसको कटिंग कर रहा हूँ। तो यहाँ पे इस तरीके से आपको गोलाई दे देना है, जो भी आप आर्मोल का गोलाई देते हो जिस तरीके से। उसके बाद आपका जो भी बाइसेप्स का साइज़ है या फिर जो भी आप स्लीव्स का जो नाप है वो लेके आपको इस तरीके से स्लीव्स जो है कटिंग कर लेना है, मतलब ड्रॉ कर लेना है। उसके बाद यहाँ पे हमारा मेन पार्ट स्टार्टिंग होता है जो कि हम raglan sleeves cutting कर रहे हैं उसके लिए। तो ये जो हमने पार्ट्स बॉडी में से निकाला था ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट है और इसमें हमको सबसे पहले बैक वाला पार्ट ले लेना है और ये हमारा आर्मोल है। ये देखिए, ये हमारा आर्मोल है और यहाँ से हमारा स्लीव्स ज्वाइंट होता है। तो ये देखिए, ये जो हमने अभी sleeves cutting ड्रॉ किया है वो कटिंग के लिए हमको यहाँ से देखना है। तो ये देखिए, ये हमारा आर्मोल है बॉडी का और ये आर्म ये स्लीव्स हमको यहाँ पे ज्वाइंट करना है। लेकिन अभी हम इसको raglan sleeves पे कन्वर्ट कर रहे हैं, मतलब ये वाला जो पार्ट होगा वो हमारा स्लीव से एक्स्ट्रा जाएगा। मतलब जो हमारा आर्मोल होता है नॉर्मली वो आर्मोल अभी हमारा यहाँ पे आ जाएगा। तो ये जो आर्मोल है वो भी ऊपर आ जाएगा। तो ये देखिए, इसको किस तरीके से करना है वही हम यहाँ पे देखेंगे, जो सबसे मेन पार्ट है इसका। तो ये देखिए, ये जो पार्ट हमने लिया है उसको हम इस तरीके से यहाँ पे रखेंगे। तो सबसे पहले हम ये बैक वाला पार्ट को ले लेते हैं और ये देखिए, ये हमारा बैक वाला पार्ट है और ये हमारा आर्मोल है जो हम नॉर्मल स्लीव्स में ज्वाइन करते हैं यहाँ से। ये देखिए, ये जो आर्मोल है अभी यहाँ से इस तरीके से हम ज्वाइन करते हैं नॉर्मली। तो ये देखिए, ये यहाँ से यहाँ से हो गया, लेकिन अभी हम इसको ये ऊपर पार्ट को लेके जाएंगे यहाँ से। ये देखिए, ये जो शोल्डर वाला पार्ट है इसको हमको यहाँ पे मिलाना है और जो हमने नेक ड्रॉ किया था बैक का वो हमको यहाँ पे ड्रॉ कर लेना कर लेना है यहाँ पे। ये देखिए इस तरीके से। I hope आपको दिख रहा है और आप समझ पा रहे हो। आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, आपको सब कुछ समझ में आएगा। ये देखिए, ये हमारा शोल्डर वाला पार्ट है, ये हमारा शोल्डर वाला पार्ट है और ये हमारा आर्मोल है जहाँ से हमारा नॉर्मल स्लीव्स ज्वाइंट होता है। लेकिन अभी हम इसको ऊपर के साइड लेके जा रहे हैं। तो ये देखिए, ये हमने यहाँ पे इस तरीके से इसको मिला के यहाँ पे हमने मार्क कर दिया है। ये देखिए इस तरीके से। और अभी हमको इसका जो आर्मोल है, अभी एक्चुअल जो इसका आर्मोल है वो हमको कहाँ पे मिलेगा, हमारा जो बॉडी पार्ट है यहाँ पे हमको आर्मोल इसका मिलेगा। तो यहाँ पे हमारे पास दो आर्मोल है, पहले हमने एक आर्मोल से कटिंग किया है और अभी हमको ये वाला जो आर्मोल है इसको नापना है। तो ये देखिए, ये जो आर्मोल आ रहा है यहाँ पे सवा ग्यारह इंच पे इसका आर्मोल आ रहा है। तो ये देखिए, इसका ना आर्मोल का नाप आपको नापना ज़रूरी है अभी के लिए। ये देखिए, ये हमने इस तरीके से आर्मोल यहाँ पे रखना है और इसको हमने मार्क कर दिया है बैक वाले पार्ट के साथ। अभी हमको यहाँ पे सवा ग्यारह इंच नापना है यहाँ पे इस तरीके से। ये देखिए, अभी जैसे कि मैंने बॉडी पे ये वाले पार्ट पे डाउन किया था, उस पार्ट को हमको ये स्लीव्स पे भी डाउन करना है। एक इंच हमने बॉडी पे डाउन किया था यहाँ से, तो ये देखिए, ये जितना हमने यहाँ पे डाउन किया था उतना हमको ये स्लीव्स पे भी डाउन करना है, जो कि बहुत लोगों को नहीं पता है। ये देखिए, ये स्लीव्स पे भी हमको यहाँ पे डाउन करना है, तभी हमारा जो आर्मोल है और जो स्लीव्स है वो अच्छे से बैठेगा और इसका जो नाप है तभी यहाँ पे आ पाएगा। तो ये देखिए, ये हमने सवा ग्यारह पे मार्क कर देना है इस तरीके से। और जैसे कि आपको पता है कि जो हम sleeves cutting करते हैं और स्लीव्स का जो आर्मोल होता है वो थोड़ा बड़ा होता है। तो पहले आप देख लीजिए ये जो हमने शेप दिया है ये इस तरीके से आपको यहाँ पे शेप दे देना है, ये आर्मोल का शेप। उसके बाद अगेन हम इसका जो आर्मोल का राउंड है उसको नापेंगे। तो ये देखिए यहाँ पे स्लीव्स का जो आर्मोल होता है वो थोड़ा बड़ा होता है, लेकिन अगर आपको अच्छे से फिटिंग्स लेना है तो आप यहाँ पे इस तरीके से थोड़ा सा कम कर सकते हो, वो आपका फिटिंग्स के ऊपर डिपेंड करता है। तो ये देखिए ये हमने आर्मोल ड्रॉ कर दिया है और अभी आपको समझ में आ रहा है इसको हमने अभी कटिंग कर देना है इस तरीके से। तो ये हमारा अभी आर्मोल हो गया। ये देखिए ये हमारा आर्मोल हो गया और ये हमारा पहले आर्मोल था यहाँ से। तो ये हमारा जो एक्स्ट्रा पार्ट था इसको हमने इस तरीके से ऊपर के साइड बढ़ाया है, उसके बाद हमने इसका आर्मोल मार्क किया है और उसके बाद हमने कटिंग किया है। लेकिन ये हमने सिर्फ बैक वाले पार्ट से कटिंग किया है, तो हमारा अभी जो कटिंग हुआ है ये दोनों बैक के लिए हुआ है, लेकिन यहाँ पे हमको फ्रंट वाले पार्ट को भी कटिंग करना है। तो ये देखिए ये हमारा बॉडी का है, ये हमने जैसे कि ये हमारा बैक का पार्ट है, ये हमारा फ्रंट का पार्ट है। तो यहाँ पे हमारा जो आर्मोल होगा ये भी कम ज़्यादा होगा बिकॉज हमने फ्रंट वाला नेक कटिंग किया था, तो उसके हिसाब से हमारा जो फ्रंट का आर्मोल होगा वो भी हमारा कम होगा। लेकिन हमने स्लीव्स पे जो कटिंग किया है वो हमने दोनों को एक जैसा कटिंग किया है। तो यहाँ पे हमको क्या करना है, ये फ्रंट वाले पार्ट को लेना है। ये देखिए ये हमारा स्लीव्स का सेंटर पार्ट है, जहाँ पे हमारा जो बॉडी का शोल्डर है वहाँ पे अटैच होगा। तो ये देखिए इसको इस तरीके से पॉइंट पे मिलाते हुए जो हमने आगे का नेक कटिंग किया था वो नेक के थ्रू हमको ये मार्क कर लेना है, कर लेना है यहाँ पे। ये देखिए ये हमारा फ्रंट वाला नेक का आ, मार्क है। तो इस तरीके से हमको ये जो है कटिंग कर देना है यहाँ पे, तो ये हमारा फ्रंट वाला हो जाएगा। तो ये देखिए इसको हमको इस तरीके से कटिंग कर देना है, तो हमारा जो फ्रंट का जो आर्मोल होगा वो इस तरीके से हमारा कम हो जाएगा। तो ये जो हमने बॉडी पार्ट कटिंग किया है उसके आप उससे आप इसको नाप सकते हो। तो ये हमारा बैक है और ये हमारा फ्रंट है। और यहाँ पे हमको और एक चीज़ करना है, यहाँ पे हमको इसको गोलाई देना है। जैसे हम नॉर्मली जो गोलाई देता है वो थोड़ा एक इंच का रहता है, लेकिन यहाँ पे हमको आधा इंच का ही देना है। तो ये दोनों गोलाई जो है हमको बॉडी पे भी देना है और स्लीव्स पे भी देना है। और उसको बाद और उसके बाद हमको यहाँ पे इस तरीके से इसको कटिंग कर देना है। ये हमने बॉडी वाला पार्ट है इसको कटिंग कर दिया है और ये हमने स्लीव्स का जो पार्ट है इसको भी हमने इस तरीके से कटिंग कर देना है। तो ये हमने एक चेका लगा दिया है ताकि आपको पता चले कि ये हमारा फ्रंट वाला पार्ट है और ये हमारा बैक वाला पार्ट है। तो ये जो मेन अभी पार्ट है ये आप देख सकते हो, जैसे कि ये स्लीव्स हमको इस तरीके से ज्वाइन करना है। ये देखिए ये हमारा बैक पार्ट है और ये बैक का जो नेक है ये इस तरीके से होके ये आपका नेक बनेगा। तो ये हमारा बैक वाला पार्ट है, ये देखिए। और उसके बाद यहाँ पे हमारा ये फ्रंट वाला पार्ट है। तो ये फ्रंट वाला पार्ट का नेक और ये वाला बैक वाला पार्ट का नेक इस तरीके से ये ज्वाइंट होके इसका आपका आर्मोल बनता है, ये देखिए। और यहाँ पे हमने आर्मोल के नीचे एक इंच का डाउन किया है, उसका भी मैं आपको रीज़न बताऊंगा। ये देखिए ये हमारा बैक है, ये हमारा फ्रंट है। उसके बाद ये देखिए इसका जो लुक है वो किस तरीके से आ रहा है। तो और ये हमारा सेंटर वाला पार्ट है और यहाँ पे कोई भी शोल्डर नहीं आएगा। ये दोनों आप स्लीव ज्वाइन करेंगे तो आपका ये बन जाएगा इस तरीके से। और ये देखिए ये हमने इस तरीके से इसको कटिंग किया है। ये देखिए ये इस तरीके से ये इस तरीके से ज्वाइंट होगा। ये देखिए ये इस तरीके से ज्वाइंट होगा।
और ये एक इंच कटिंग करने के बाद तभी हमारा ये इस तरीके का लुक आ रहा है। और जैसे अगर हम यहाँ पे एक इंच का डाउन नहीं करते तो ये देखिए ये इस तरीके से बनता, ये इस तरीके से बनता है। तो ये जो हमारा हाथ होता है वो एकदम सीधा रहता है। और जैसे हम इसको नीचे करेंगे तो हमारा आर्मोल के नीचे बहुत ज़्यादा कपड़ा एक्स्ट्रा हो जाएगा। लेकिन हमारा जो शरीर है वो इस तरीके का नहीं है, हमको हाथ इस तरीके से नीचे के साइड ही डाउन करके रखना होता है। तो ये जो कटिंग्स है ये एकदम परफेक्ट कटिंग है, आप बिल्कुल ट्राई करके देखना। और ये इस तरीके से कटिंग होता है। ये देखिए ये हमने इसका जो कटिंग है कंप्लीट कर दिया है।
सो गाइज आई होप आपने वीडियो को यहाँ तक देखा है और आपको समझ में आया है कि किस तरीके से हम इसको कटिंग किया है। आपको समझ में आया है कि क्या डिफरेंस है लोगों के कटिंग्स में और जो मैंने आपको बताया है उस कटिंग में। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा। सो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक किए बिना मत जाना। और अगर आप इस चैनल पर पहली बार आ रहे हो, मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लेना ताकि मेरा आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्दी मिल जाए। और यहाँ पे मैंने ऐसे बहुत सारे और भी ट्यूटोरियल वीडियो मेरे चैनल पे बना के रखा है, तो वो वीडियो को भी आप ज़रूर देख लेना। सो गाइज़ आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हो। इंस्टाग्राम का आईडी आपको यहाँ पे दिख रहा होगा, या फिर वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में मेरा इंस्टाग्राम आईडी का लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ से भी जाके मुझे फॉलो कर सकते हो। सो गाइज़ जैसे कि मैंने आपको ये मेकअप बॉक्स का पैकेज दिखाया है, तो अगर आपको ये बाई करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, आप वहाँ से जाके बाई करेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा डिस्काउंट देखने को मिलेगा। सो गाइज़ आज की इस वीडियो पे इतना ही। मैं आपको मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो पे नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तो आप मुझे कमेंट करके बताना कि ये कटिंग आपको कैसा लगा। अगर आपको कुछ भी डाउट्स है तो भी आप मुझे कमेंट्स के थ्रू पूछ सकते हो। सो मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए take care and bye bye.